नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, एक मेल हथेली हमारे सामने है और एक नौजवान युवक है। सीधा सीधा हथेली का आकार अगर देखें तो अगर हम प्रिंट ना भी करें तो भी आपको दिखाई दे रहा है, एक रेक्टेंगल हथेली यहाँ पे दिखाई दे रही है, आयताकार। और जब भी किसी व्यक्ति की हथेली आयताकार होती है तो निश्चित रूप से एक एनालिटिकल स्वभाव व्यक्ति का होता है और मस्तिष्क से कार्य करने वाले ऐसे लोग ज़्यादातर होते हैं या बोलने से इन लोगों का ज़्यादा काम चलता है। शारीरिक मेहनत करियर के क्षेत्र में थोड़ी सी कम ऐसे लोगों को करनी पड़ती है। और दूसरा अगर देखें, इसको अगर जानना हो तो मस्तिष्क की रेखा को जाने बिना इसका भविष्य कथन नहीं किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी चोट लगी है, पर वैसे यहाँ से जो है जीवन की रेखा से निकलती हुई साफ सुथरी इनकी माइंड की लाइन, मस्तिष्क की रेखा दिखाई दे रही है। और जब हथेली में मस्तिष्क की रेखा, ब्रेन की लाइन इस प्रकार के से साफ सुथरी हो और ऊर्ध्व चंद्रमा पे समाहित हो जाए तो ये व्यक्ति के बौद्धिक स्तर को दिखाता है कि व्यक्ति का जो बौद्धिक स्तर है वो अपने लेवल में सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है, बहुत अच्छा है, विवेकवान व्यक्तित्व है और अपने विवेक से हर समय कुछ न कुछ पॉजिटिव सोच रखने वाला व्यक्तित्व है और जीवन काल में मस्तिष्क से कार्य करने वाला व्यक्तित्व है। आप कह सकते हैं ऐसा व्यक्ति जो है सरकारी या इससे संबंधित क्षेत्र में काम करने वाला व्यक्ति होता है, क्योंकि अगर दो गुण मिल जाए तो ये श्योर हो जाता है, श्योरिटी इसमें आ जाती है। एक तो हथेली का आकार और दूसरा यहाँ पे क्या है, मस्तिष्क की लाइन। एक अच्छी क्वालिटी भी आपके अंदर है, उसको बताता हूँ, फिर आपके सवाल पे आता हूँ। आपने जो सवाल पूछा है फिर पूरी हथेली का हम विश्लेषण करते हैं, कब क्या घटित होने वाला है, किन चीज़ों में आपको सावधानी रखनी चाहिए। यहाँ पे आप देखेंगे ये आचार्य बृहस्पति जी हैं, इनको देवताओं का गुरु माना जाता है, जुपिटर का माउंट है और हमारी हथेली में बैठने वाली ये प्रथम आचार्य हैं। देखिए, चाहे आप कुंडली देखें चाहे हथेली देखें, दो ही आचार्य हमारी कुंडली या हमारी हथेली में बैठते हैं। प्रथम देवाचार्य हैं, देवताओं के गुरु आचार्य बृहस्पति जी, जो हथेली में तर्जनी जो उंगली है, इंडेक्स फिंगर है, उसके जड़ में बैठते हैं।
और दूसरे आचार्य हैं अंगूठे के नीचे बैठने वाले शुक्राचार्य जी, वीनस का माउंट है ये, ये वीनस हैं और ये दैत्यों के गुरु हैं, ये देवताओं के हैं और ये दैत्यों के गुरु हैं, ठीक है ना। लेकिन दोनों आचार्य हैं, दोनों की अपनी अपनी भूमिका हमारे जीवन में होती है और दोनों का अच्छा होना, चाहे कुंडली में हो चाहे हथेली में हो, अच्छा माना जाता है। और इनका करियर अलग-अलग होता है। अगर करियर के लिए हम देखते हैं तो करियर के लिए इन अलग-अलग फल इनका मिलता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो आचार्य बृहस्पति जी हैं सुंदर भाव में बैठे हुए हैं, लेकिन जो उंगली है सीधी खड़ी है, और जब उंगली सीधी खड़ी होती है तो व्यक्ति केवल और केवल नेतृत्व क्षमता के गुण व्यक्ति के अंदर अच्छी मात्रा में मिलते हैं, ये अच्छी बात है। और यहाँ पे देखें आपकी जो सूर्य की उंगली है इससे बड़ी है, बहुत अच्छे रूप में बड़ी है, लेकिन मिडिल फिंगर से छोटी है। अब ये क्यों अच्छा है ये थोड़ा समझने की आप कोशिश करें। देखिएगा, अगर ये उंगली तर्जनी, जिसको हम इंडेक्स फिंगर कहते हैं, सूर्य की उंगली मानी रिंग फिंगर से बड़ी होती है, तो इसे इसलिए अच्छा माना जाता है क्योंकि ये गुरु के ऊपर बनने वाली उंगली है। ऐसे में ये आपके अंदर कार्य कुशलता के गुण देती हुई दिखाई दे रही है। आप कार्य कुशल हैं, हर कार्य में कुशलता की प्राप्ति आपको होती है, मानी एक्सपर्ट जिसो कह, जिसे कहते हैं, व्यवहारिक भी हैं, एक फ्रेंडली नेचर, ठीक है ना। और लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमानी है, और स्वाभिमानी के साथ साथ औरों पर शासन करने की इच्छा प्रबल रूप से रह सकती है, इस बात की ओर जो है ये इशारा कर रहा है। जहां भी रहेंगे वहां लीड करने वाले स्थान पर रहेंगे, चीजों को लीड करना, क्योंकि लीडरशिप की क्वालिटी है, या तो किसी चीज का मालिक बनना। लेकिन यहाँ पे क्या है, राजयोग भी है, क्योंकि मस्तिष्क रेखा और हथेली का वो। अब एक और चीज बता रहा है कि जहां कार्यकुशलता आपके अंदर है, आप कार्यकुशल हैं, व्यवहारिक हैं, स्वाभिमानी हैं, लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर है। वहीं एक और अच्छी भी चीज है, अमूमन आपने देखा होगा बीच की उंगली ज्यादातर इस तरफ मुड़ती है, लेकिन आपकी कहीं ना कहीं गुरु की तरफ ही इसका झुकाव है। शनि की उंगली का गुरु की तरफ जब झुकाव होता है तो ज्यादातर मात्रा में व्यक्ति को जो है दौड़ धूप वाला काम कम करना पड़ता है, ठीक है ना। और व्यक्ति हर चीज जो है बड़ा सोच समझकर और समझदारी से काम करता है, चाहे कोई भी क्षेत्र हो। ये आपकी हथेली में यहाँ पे दिखाई दे रही है। साथ में एक चीज और है कि ये उंगली भी इस तरफ से झुक रही है।
मनी आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। तो कहीं ना कहीं विस्तार पाने की इच्छा, अपने कार्यों में जो है फैलाव पाने की इच्छा, एक ब्रांड पाने की इच्छा यहाँ पे होता हुआ दिखाई दे रहा है, अपना नेम और फेम। साथ साथ में ये उंगली भी इस तरह से झुक रही है। अब जब कनिष्ठा इस तरफ से झुकती है तो कहीं ना कहीं जो है क्या हो जाता है, धन कमाने की ललक भी बीच में आ जाती है कि जहाँ सब कुछ है फिर भी धन कमाने की ललक जो है बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। लेकिन ये उंगली एक और भी चीज कह रही है, ये इस तरह से झुकी हुई है, चिपकी हुई भी है, तो काम करने वालों की संख्या भी ऐसे लोगों के अंडर में अच्छी खासी रहती है और धन कमाने की ललक भी आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है, ये होता है। पर ये इसके जो है पहले पौरवे तक नहीं पहुँच पा रही है। तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में और कभी-कभी कम्युनिकेशन स्किल्स में जो है थोड़ी कमी को भी ये दिखाती है कि कहीं ना कहीं इन क्षेत्रों में जो है ये कमी को बताती है। और दूसरी बात, अगर व्यक्ति अपनी व्यापार की सोच रहा हो तो उसमें थोड़ा संभल के चलना चाहिए। उंगली जो है अगर लंबी हो तभी व्यक्ति जो है सुंदर व्यापारी होता है, उत्कृष्टता हासिल करता है। लेकिन ये कहीं ना कहीं छोटी हो तो व्यापार तो करता है व्यक्ति, उन्नति तो पाता है, लेकिन कहीं ना कहीं उस अवस्था तक नहीं पहुँच पाता है जिस अवस्था तक पहुँचना चाहिए, उस स्तर का व्यापार नहीं कर पाता है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए? उंगली को तो हम नहीं बढ़ा सकते हैं, ये तो कुदरती जितनी बढ़नी थी बढ़ गई है। अब जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे चीज़ें घटनी बैठ जाती हैं। आपने अगर प्रैक्टिकल रूप में देखा होगा तो व्यक्ति की जो है चीज़ें घटनी बैठ जाती, बढ़ती नहीं है, धन दौलत को छोड़ के, लेकिन जो इसका प्रैक्टिकल पार्ट है वो घटते रहते हैं। तो यहाँ तक क्या करना है, अब इसका एक नुस्खा है, यहाँ तक आपको नाखून बढ़ाना है। नाखून जो है बढ़ते रहते हैं, तो इसके पहले पूर्व तक जो है नाखून बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। बाकी बुध तो बहुत अच्छा है। अब देखिएगा, आपने क्वेश्चन किया है कि होटल संबंधी व्यापार करने की आप सोच रहे हैं और उसमें कैसा रहेगा, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। उसके लिए जो है, जो मन का कारक है उसके लिए चंद्रमा देखा जाता है।
उसके लिए ज़्यादातर जो है चंद्रमा ही देखा जाता है यहाँ पे आपकी हथेली में। अब इस ओर जाते हैं, फिर और क्या-क्या चीज़ें देखी जाती है वो भी मिलाते हैं। सबसे पहले देखें, यहाँ पे तो चोट लग रखी है, इस कारण जो है ये बैठा हुआ है, वैसे बैठा हुआ नहीं है, ये अच्छे भाव में है। तो चंद्रमा अच्छे भाव में है तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं मानसिक रूप से आप मजबूत हैं, कहीं ना कहीं क्रिएटिव हैं, कहीं ना कहीं जो आपका हार्मोनल सिस्टम है वो बहुत अच्छे रूप में है, क्रिएटिविटी आपके अंदर है, एक पॉजिटिव सोचना आपकी मस्तिष्क रेखा भी बता रही है और आपकी जो है ये भी चंद्रमा भी बता रहा है। सत्तर परसेंट हिस्सा आपका जो है पॉजिटिव है, तीस परसेंट में कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है। सत्तर परसेंट आपका पॉजिटिव है और तीस परसेंट में कहीं ना कहीं दुविधा है, लेकिन जब सत्तर परसेंट अच्छा हो तो सब कुछ ठीक चलता है। अब ये जीवन की रेखा है और जीवन की रेखा से हल्के रूप में एक रेखा इधर की आ रही है, पूरी नहीं बनी पर आ रही है। अब जब ये चंद्रमा से बनती है, चंद्रमा से जो है ये रेखा नीचे की ओर आती है, तो कहीं ना कहीं शिपिंग में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में और फूड बिजनेस में अगर व्यक्ति हाथ आजमाता है तो उसको कामयाबी मिलती है। तो निश्चित ही क्या है कि कामयाबी है, आप निसंकोच इस व्यवसाय को शुरू कर सकते हैं, ठीक है ना। अब व्यवसाय आपने शुरू कर लिया, बृहस्पति भी आपका अच्छा है और कहीं ना कहीं चंद्रमा भी अच्छा है, तो चीजें अच्छी हैं। लेकिन उसके लिए धन और करियर की रेखा का देखना भी जरूरी है कि बीच में कहीं जो है कुछ अलग तो नहीं हो रहा है, कि जो हम ठीक कर रहे हैं वो अच्छा है कि नहीं है। अब इसके लिए जो है धन करियर की रेखा भी देखें, ये भी यहीं से चंद्रमा से निकलती हुई और जाती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन देखो एकाएक ये हृदय की रेखा पे जाके रुक रही है और बाकी तो यहाँ से एक रेखा यूं निकल रही है, एक रेखा यूं निकल रही है, ये रेखाएं जा रही है। अब देखो यहाँ पे देखो, जब भी हृदय की लकीर पे भाग्य, जिसको करियर और धन की रेखा कहते हैं, रुकती है ना, तो व्यक्ति को थोड़ा संभल कर रहना चाहिए। कोई भी व्यापार कर रहा हो, कोई भी जो है वो करियर और धन के मामले में कोई काम कर रहा हो, उसकी पहले तो पूरी रिसर्च कर देनी चाहिए कि वास्तव में जिस जगह पे हम काम खोल रहे हैं वो जगह इस लायक है कि नहीं है, दूसरा, मार्केट में इस समय इस चीज़ का क्या प्रभाव चल रहा है, किस तरह से ये चीज़ें चल रही हैं। तीसरा कि हमारे अंदर वो कैपेबिलिटी है या उस ज्ञान को हम जानते हैं या उस चीज़ की हमारे नॉलेज है पूरे रूप से कि हम इस चीज़ को कर सकें। अगर है तो करें, क्योंकि यहाँ पे योग तो बन रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जब धन और करियर की रेखा हृदय रेखा पे मिल जाती है तो ये व्यक्ति को थोड़ा सचेत करती है कि आपको क्या करना है। एक तो भावनाओं के वशीभूत होकर गलत निर्णय नहीं लेना है, दूसरा जल्दबाजी में और भावनाओं के वशीभूत होकर निर्णय नहीं लेना है, बड़ा सोच समझ कर निर्णय लेना है, निश्चित ही सफलता मिलती है। अब एक चीज है, जब ये हृदय रेखा पे जो है मिलती है तो ऐसे लोगों का कामों में थोड़ी सी, हर काम में हल्की सी अड़चन आती है, थोड़ा कामों में विलंब आता है और थोड़ा उतार चढ़ाव ऐसे लोगों को झेलना पड़ता है। और ज़्यादातर मामले में कोई भी काम जो है बहुत जल्दी से नहीं बन पाता है या उतार चढ़ाव रहता है, ये इस बात का द्योतक है। अब यहाँ पे एक चीज और दिखाई दे रही है, एक रेखा जो है आपकी ये जा रही है सूर्य पे, ये 48 से लेके चौवनवें वर्ष के बीच में जो है सूर्य पे जा रही है और ये राहु की रेखा है। लेकिन ये राहु की रेखा अत्यंत श्रेष्ठ है। राहु की रेखा वैसे तो जो है दुविधा डालती है, संघर्ष देती है, धन हानि कराती है, लेकिन यहाँ पे ये सूर्य से मिल रही है और सूर्य भी अच्छे भाव में है तो श्रेष्ठता हासिल कर रही है। लेकिन कब? अड़तालीसवें वर्ष से लेके चौवनवें वर्ष के बीच में कहीं ना कहीं मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। राहु जो है सूर्य से मिलन कर रहा है तो मान प्रतिष्ठा में अचानक बहुत बड़ी वृद्धि करवाएगा, सम्मान में वृद्धि करवाएगा। कहीं ना कहीं सरकार द्वारा चाहे आंशिक रूप में हो लेकिन लाभ की प्राप्ति होगी और यश में जो है अच्छी खासी वृद्धि होगी, कार्यों को भी जो है कहीं ना कहीं फैलाव मिलेगा। अब यही रेखा जो है आपके कहाँ से छप्पन छप्पन या अट्ठावनवें वर्ष में, स्पष्ट नहीं है, छप्पनवें वर्ष में हो सकता है या अट्ठावनवें वर्ष में हो सकता है। वैसे तो ये ज़्यादातर उन पचासवें वर्ष में असर देता है जो मैंने प्रैक्टिकल रूप से देखा है। इस रेखा का जो शनि से मिल रही है ये वाली, ये उन पचासवें वर्ष में ना फोर्टी नाइन ईयर में जो है ये प्रभाव देती है, कहीं ना कहीं ये शनि से मिल रही है। और जब राहु शनि से मिल जाए तो शनि के गुणों में वृद्धि करता है, भाग्यांश में वृद्धि करता है। भाग्यांक जो होता है उस भाग्यांक में वृद्धि करता है, भाग्य में वृद्धि करता है। और जब भाग्य में वृद्धि करता है, शनि के गुणों में वृद्धि होती है, तो धन और संपत्ति में निश्चित तौर पे वृद्धि हो जाती है। और कहीं ना कहीं 49 ईयर में जब ये धन में वृद्धि करेगी, 48 ईयर में कहीं ना कहीं जो है धन प्रतिष्ठा, मान सम्मान, सरकार द्वारा लाभ और यश में वृद्धि करेगी, तो दो तरफा जो है धन का आगमन भी ये करवाती हैं। तो ये चीजें आपकी जो है वहां पे बनती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है ना। अब आप संशय ना करें, अपना काम शुरू करें, लेकिन थोड़ा सा उसमें रिसर्च भी करें, क्योंकि काम बहुत अच्छा है, उसमें धन में फायदा भी हो रहा है, लेकिन अचानक नहीं होगा कि आपने खोल दिया और तुरंत आपको बहुत सारा मिल गए, लेकिन आगे बहुत अच्छा है। आगे कैसे अच्छा है ये भी बता रहा है आपका अंगूठा। सीधी सी देख ले, कुछ नहीं, एक कट, दो कट और तीन कट, एक कट, दो कट और तीन कट, ज़्यादातर दो ही कट रहते हैं, लेकिन स्पष्ट रूप से तीन कट है। वैसे तो ये बयालीसवें वर्ष से अपना फायदा देता है, कहीं ना कहीं जो है बयालीसवें वर्ष से आपको कुछ न कुछ इन कटों ने दिया होगा, अगर बने रहे होंगे तो। ये अचानक जीवन में तरक्की को दिलाता है। अगर अभी नहीं दिया तो 48 या 49 में देगा, इनके साथ मिलके क्या करेगा, तरक्की को प्रदान कराएगा। धन, प्रतिष्ठा, मान सम्मान सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखाता है। ऐसे जातक निर्धन नहीं हो सकते, मानी बहुत बड़े धनवान तो नहीं कहेंगे हम कि जो है अरबोंपति हो जाए, लेकिन इतना धन जरूर रहता है कि किसी के आगे जो है झुकना ना पड़े, हाथ ना फैलाना पड़े, उल्टा जो है दान पुण्य करते हैं। इतना धन रहता ही रहता है, और ये मैं लिख के भी दे सकता हूं इन चीजों को, अगर इतना स्पष्ट साइन हो। व्यक्ति के अंदर वो काबिलियत होती है, माँ लक्ष्मी की वो कृपा होती है कि व्यक्ति किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता है, झुकता नहीं है, बल्कि वो दान पुण्य करता है, वो स्वयं उस जरूरतमंद को देता है। ऐसी आपकी हथेली है। क्या है, निर्धन नहीं हो सकता, गरीब नहीं हो सकता, लेकिन ईगो प्रॉब्लम आएगी, अपने थोड़ा संभल कर चलना है। धार्मिकता भी आती है, धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। पहले कहा मैंने दान पुण्य से संबंधित चीजों में अच्छा दिखाता है। धन के लिए ये अंगूठा बहुत अच्छा कहलाता है।
और व्यवसाय के लिए ये अत्यंत श्रेष्ठ है, व्यवसाय में विशेष सफलता को दिखा रहा है। और इसी अंगूठे के कारण आपके मन में तीव्र गति से व्यवसाय के जो है गुण आते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपका मस्तिष्क क्यों जा रहा है व्यवसाय की तरफ, अत्यधिक धन कमाने की तरफ क्यों जा रहा है? इस अंगूठे के इन कट्टों की वजह से जा रहा है। ये ले जा रहा है आपको कि भाई हम यहाँ पे आपकी हथेली में उभर के आए हैं, हमने आपको फल देना है, और फल दे के फिर रेखाएं अपने समय पे निकल जाती हैं। ये भी होता है, लेकिन जब तक फल नहीं दिया, अगर ये हथेली में सब कुछ रेखाएं हैं, आप उस तरफ ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, कर्म ही नहीं करने हैं, तो ये कुछ नहीं करती हैं, ये ऐसी ही लगी रहती रेखाएं तो। लेकिन रेखाओं का महत्व अगर व्यक्ति समझे, जिस तरफ उसका मन कर रहा है कि ये अच्छा चीज़ मैंने करना है, और मन तो बहुत जोर मार रहा, व्यक्ति कर नहीं रहा है, तो ये उसके ऊपर बात है, वो, वो विवेकवान व्यक्ति नहीं है। लेकिन आपकी हथेली कह रही है कि आप करो, और आप इसके लिए पूछ भी रहे हैं, आप योजनाएं भी बना रहे हैं और प्रयत्नशील भी हैं, ये आपको जो है बहुत अच्छी जगह पे ले जा रहा है। अब यहाँ पे आपको जो है आर्थिक रूप से घबराने की ज़रूरत नहीं है, काम के रूप में घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने कामों को निरंतरता कर लीजिएगा और बहुत अच्छा समय आपका यहाँ पे चल रहा है, इसीलिए आपके अंदर जो है विवेक जागृत हो रहा है। आप करिएगा आराम से, आपका काम बहुत अच्छा चलेगा। कुछ नहीं है, लेकिन देखिएगा थोड़ा सा क्या है, कम से कम जो है ढाई साल या अठारह महीने तक शुक्र का जो क्षेत्र है वो बिल्कुल जो है अलग तरीके से उभार लिए है। एक आंख की तरह से जो है पूरा यहाँ पे जो है फूल सा गया है, ये ठीक नहीं होता है। देखो ये पर्वत एक्चुअल में जाना जाता है कला, सौंदर्य, सुंदरता और सुखद जीवन के लिए। आपकी हथेली में ये थोड़ा उभर रहा है तो कहीं ना कहीं जो है ये ऐसे में मानसिक परेशानी देता है, सुखों में कमी करता है, और किसी चीज को लेके व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोच भी रहा होता है, चिंता भी कर रहा होता है, और जिस प्रकार से चीज़ों को निखर कर आना चाहिए, जिस प्रकार से एक एक्चुअल सुख मिलना चाहिए, उस सुख में ये कमी करता है और थोड़ा कहीं ना कहीं जो है चिंता बनाए रखता है जीवन में। सुख का जो भोग है उसमें कमी करता है और व्यक्ति को कहीं ना कहीं लगता है कि यार मैं इतना सब कुछ कर रहा हूं फिर भी अपूर्णता है।
फिर भी अपूर्णता है, इस चीज़ को ये दिखाता है। तो इसका जो है कहीं ना कहीं आपको उपाय करने हैं। इसका मैं आपको उपाय दूंगा। अगर आप उपाय नहीं करते हैं तो सब कुछ होते हुए भी जो है थोड़ा चिंता बनी रहेगी और सुख का पूरा भोग नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। चाहे वो मानसिक सुख हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख हो, चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो भौतिक सुख सुविधाओं का सुख हो, तो इसके लिए जो है ये ठीक करना पड़ेगा। दूसरा बात, इसका साथ दे रहा है आपका चंद्रमा। यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा फूल सा गया है, तो जब ये फूलता है तो कई बार जो है इमोशनल व्यक्ति को परेशान करता है। कई बार व्यक्ति का काम में मन नहीं लगता है, होच पोच हो जाता है। सब कुछ करते हुए भी कहीं ना कहीं समझ में नहीं आता है कि वास्तव में क्या है क्या नहीं है, और मानसिक रूप से व्यक्ति जो है थोड़ा सा जो है टेंस में रहता है। तो इस चीज़ को भी ये दिखा रहा है। और कम से कम इन चीज़ों का प्रभाव 18 महीने तक आपके अंदर रहेगा ही रहेगा, उस चीज़ को कोई नहीं मिटा सकता है। लेकिन उपाय करेंगे तो उसका असर थोड़ा कम रहेगा, ये चीज़ ज़रूर है। अब दूसरी चीज़ है, यहाँ पे मणिबंध है। ये वर्तमान समय में हल्के रूप में देखें तो देखिएगा ये कुछ मन के अंदर जब उलझन हो जाती है हल्की सी, तब ये ज़्यादा होने बैठ जाता है। तो कुछ विचारणीय उलझन ऐसी है कि जो दिखा रही है कि मन के अंदर उलझन है, कोई ना कोई चिंता बनी हुई है और संघर्ष भी बना हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, तीन रेखाएं आपके मणिबंध में हैं। प्रथम रेखा को कहते हैं हम सुख की रेखा, स्वास्थ्य की रेखा। ये व्यक्ति के स्वास्थ्य को दिखाती है, ये आपके आरोग्य के बारे में, तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। अच्छा है, लेकिन देखिएगा यहाँ पे बीच में अगर पूर्ण रूप से यव का चिन्ह बनता है तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हो जाता है, हो सकता है मध्यकाल में, जीवन के मध्यकाल में 35 से 40वें वर्ष के बीच में होता है ज़्यादातर। तो अगर हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो थोड़ा सा संभल के रहे कि जातक ज़्यादातर मामले में चाहे आर्थिक क्षेत्र है चाहे कोई भी क्षेत्र है, उसको संघर्ष की स्थिति को झेलना पड़ता है। लेकिन फिर रेखा दोनों तरफ अच्छी है तो अपने संघर्ष से और अपने पौरुषत्व के बल पे व्यक्ति ऊंचाइयों को हासिल कर लेता है। ये बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरी रेखा जो है हमारी होती है, उसको कहते हैं हम संपत्ति की रेखा। और आपकी संपत्ति की रेखा, न तो ये रेखा पूरी बन रखी है, न ये रेखा पूरी बन रखी है। कहीं ना कहीं आपको जो है महालक्ष्मी जी की भक्ति करने की आवश्यकता है। ये संपत्ति की रेखा है। ये रेखा आपके धन के बारे में बताती है। लेकिन कुछ ना कुछ जो है, जितना आपके अंदर क्वालिटी है, जितना आपके अंदर योग्यता है, जितनी आपके अंदर क्षमता है, उस हिसाब से जो है आपने पाया नहीं है। लेकिन आगे पाएंगे, रेखाएं अपने आप जो है ठीक हो जाएंगी, ये निश्चित है। तीसरी रेखा को हम कहते हैं सुख की रेखा। देखिएगा, हमारे पास स्वास्थ्य है, हमारे पास धन है, संपत्ति है, लेकिन वो सुख नहीं है उसको भोगने का, तो वो किसी काम की नहीं है। लेकिन आपके हथेली में जो है सुख की रेखा बहुत सुंदर है, अति श्रेष्ठ अवस्था में है। ये जातक को स्वास्थ्य, धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख प्रदान करती है, इसीलिए इसे सुख की रेखा कहते हैं। तो कहीं ना कहीं सुख आपके जीवन में है, आपको चिंता की जरूरत नहीं है। ये भी बहुत अच्छा है। कुल मिला के जीवन कुछ समय उतार चढ़ाव से जाएगा, कुछ समय हल्के संघर्ष से जाएगा, कुछ समय जो है, लेकिन फिर भी आपका जो करियर है और आपकी जो धन की स्थिति है वो यथावत बनी रहेगी, उसमें कहीं कोई कमी नहीं आएगी। मानी इस प्रकार से कमी नहीं आएगी कि आपको झुकना पड़े, आपको शर्मिंदा होना पड़े, ऐसी कमी नहीं आएगी। अपना स्टेटस बना के रखेंगे और एक बहुत सुंदर तरीके से जो है जीवन श्रेष्ठमय तरीके से व्यतीत होगा, एक लग्जरियस तरीके से व्यतीत होगा, यहाँ पे दिखा रहा है। क्योंकि श्रेष्ठ राहु की रेखाएं हैं जो शनि से मिल रही हैं, जो सूर्य से मिल रही हैं और कहीं ना कहीं अपना प्रभाव दे रही हैं। और लेकिन भाग्य रेखा श्रेष्ठ नहीं है। भाग्य रेखा को आपको श्रेष्ठ बनाना है अपने उपायों द्वारा। यहाँ पे हृदय की रेखा देखो इस तरह से जाती हुई और आचार्य बृहस्पति से मिल रही है। ये बहुत सुंदर योग है और आचार्य बृहस्पति जी पुष्ट अवस्था में है, ये अत्यंत श्रेष्ठ है। दो तीन चीजें बताती है कि व्यक्ति जो है केवल अपने स्वार्थ या परिवार के स्वार्थ के लिए नहीं सोचता है। व्यक्ति का जो सोचने का ढंग है वो सबके लिए सोचने का है, लेकिन अपने क्षेत्र में जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा ज्ञान अर्जन करने वाला व्यक्तित्व है, नॉलेज को ग्रहण करने वाला व्यक्तित्व है, बुद्धिमानी से काम करने वाला व्यक्तित्व है और तेजस्वी भी है। प्रेम के मामले में भी बहुत अच्छे हैं, हृदय से प्रेम करते हैं, अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व भी है, लेकिन स्वाभिमानी भी है। स्वाभिमान में कोई कंप्रोमाइजन करने की जरूरत नहीं है।
अभिमान का पुट भी आता है, अपनी चीज़ों पे अभिमान भी है, लेकिन निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है। हाँ, जिस तरह से आपका जो है अड़तालीस से चौवन के बीच में राहु जो है सूर्य से मिलन कर रहा है, उन पचासवें वर्ष या छप्पनवें वर्ष में जो है राहु शनि से मिलन कर रहा है, तो कहीं ना कहीं जो है मान पद प्रतिष्ठा भी मिलेगी, इसमें कोई शंका नहीं है। लेकिन आपकी रेखा कह रही है कि चाहे आप व्यापार करें, चाहे आप नौकरी ही करें, चाहे आप और काम करें, लेकिन जीवन में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे और हर चीज की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी, ये बता रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा एक चीज, यहाँ पे जो है एक रेखा इस तरह से जाती हुई और ये जा रही है, आगे कहीं नहीं पहुँच रही है। और कहीं ना कहीं ये भी वही चीज है कि 48 से चौवन के बीच में जहाँ आपको बहुत बड़ी जो है धन प्रतिष्ठा मान सम्मान सरकार द्वारा लाभ और यश में वृद्धि होगी, वहीं कहीं ना कहीं जो है राहु परेशान भी करेगा। इस समय आपको जो है जहाँ उन्नति बहुत अच्छी होगी वहाँ ये गिराने की भी सोचेगा, तो थोड़ा सा संभल करके रहना चाहिए। इस बात के और भी ये संकेत करता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। अब आपके मस्तिष्क रेखा हमने देख ली, देखो जीवन की रेखा आपकी इस तरह से आती हुई और इस तरह से पीछे की ओर जा रही है। निरंतर उन्नति तो है, लेकिन एक तो जो उन्नति ज्यादा लिखी हुई है आपकी हथेली में अपने जन्म स्थान से दूर है। दूसरी उन्नति तो होगी लेकिन उतार चढ़ाव भी आपको निश्चित तौर पे देखना पड़ेगा और कई बार अस्थिरता का सामना भी करना पड़ेगा। और जीवन में जो है केयरिंग वाला व्यक्तित्व आपका है, अपने परिवार के प्रति जो है समर्पण वाला व्यक्तित्व जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये अच्छी चीज है, अच्छी चीज है, बहुत सुंदर है। अब यहाँ पे देखें एक रेखा यूँ जाती हुई दिखाई दे रही है, अभी हल्का रूप में बन रही है। ऐसे व्यक्ति कला के प्रति या कहें कि कला प्रेमी बहुत ज़्यादा होता है। ये ऐसा नहीं है कि अचानक जो है बहुत बड़ा धन दे, कुछ लोग कहते हैं बहुत बड़ा धन देती है ये, देती तो है, लेकिन जो है कहीं ना कहीं ये कला प्रेम की ओर व्यक्ति को ले जाती है। और ये रेखा एक चीज और कहती है, इसको बुद्धि की रेखा भी कहते हैं। व्यक्ति अपने क्षेत्र में इतना अच्छा नॉलेज रखता है जिसको बेसिक नॉलेज कहते हैं, बहुत सुंदर रहता है अपने क्षेत्र में। और एक रेखा इस तरफ से जाती हुई दिखाई दे रही है, तो व्यक्ति रहस्यमयी विद्याओं की तरफ भी ज़्यादा आकर्षित रहता है और उसको गुण तत्व को उस सार को समझने की क्षमता भी रखता है और उसमें कहीं ना कहीं अंतर्मन से रिसर्च करने की भी जो है जिज्ञासा व्यक्ति के अंदर रहती है। यही चीज़ आपके अंदर यहाँ पे दिखाता हुआ ये नज़र आ रही है। अगर यहाँ पे त्रिभुज बने तो इसका फल भी इसी ओर जाता है। ये तो बहुत अलग चीज़ें हैं, अगर बनता है तो फिर मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। कहीं ना कहीं देखें यहाँ पे भी जो है कहीं ना कहीं त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है। वैसे ये पैतृक संपत्ति की ओर ले जा रहा है आपको, पर फिर भी जो है अगर देखें तो गूढ़ रहस्यों को जानने की इच्छा व्यक्ति के अंदर रहती है, उसमें रिसर्च भी व्यक्ति करता है, इस बात की ओर जो है ये बताता है। अब थोड़ा सा जो है अलग भी देखते हैं। देखिएगा अंगूठे के नीचे का भाग मैंने बता दिया है क्या है। मंगल की स्थिति देखें दोनों अच्छा है। जहां पुरुषार्थ आपके अंदर बैठा हुआ है वहीं कहीं ना कहीं जो है एनर्जेटिक स्वभाव बना हुआ दिखाई दे रहा है। और आपका बृहस्पति बहुत सुंदर है, जहां आपको सांसारिक सुख की प्राप्ति होगी, प्रतिष्ठा बहुत अच्छी रहने वाली है, मान सम्मान बहुत अच्छा रहने वाला है, वहीं जो है पारिवारिक सुख भी आपको मिलेगा आने वाले समय में बहुत अच्छे रूप में। और करियर का मामला देखें तो अपना व्यापार तो अच्छा चलेगा ही, साथ में अगर आप एजुकेशन के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, वाणिज्य के क्षेत्र में, लॉ के क्षेत्र में या राजनीति के क्षेत्र में भी होंगे तो उसमें भी कामयाबी आपको बहुत अच्छा मिलेगा और अपने से बड़ों का सहयोग बहुत अच्छे रूप से मिलेगा। शनि भी आपके बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं आलस्य से थोड़ी सा बच के रहेगा। सूर्य भी आपका बहुत अच्छे रूप में आता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन बुध अति अच्छी अवस्था में है। जब बुध इस अवस्था में होता है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति जिस कार्य में हाथ डालता है उसी में सफलता पाता है। लेकिन यहाँ पे जिस कार्य में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता तुरंत अर्जित करना इसलिए बाधित है, क्योंकि वर्तमान में शुक्र और चंद्र की युति जो है थोड़ी सी जो है इसमें बाधा डाल रही है, तो एकदम पूरे हंड्रेड परसेंट चीज़ों में श्योरिटी नहीं देता है ये। लेकिन हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व है। योजना बनाकर चलना आपका विशेष गुण दिखाई दे रहा है। जो कार्य आप हाथ में लेते अधूरे में नहीं छोड़ते हैं, उसे पूरा अवश्य करते हैं। और बुद्ध इस प्रकार से है कि आप दूसरे को पढ़ने में, दूसरे के समझने में माहिरता आपको हासिल है। किस प्रकार से प्रभावित करना, ये गुण भी आपके अंदर है। और व्यापार में ये भी अच्छा दिखाई दे रहा है। हर जगह से जो है, चाहे अंगूठा हो चाहे आपका बुद्ध हो, व्यापार के लिए अच्छे हैं।
और इसके बारे तो हमने बात करी ली। देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण कर लिया है। इसमें सीधी सी बात है, एक लाइन में कहे, जिस चीज़ के बारे में आप सोच रहे हैं उस चीज़ को आप शुरू करिएगा, कुछ ही समय बाद से आपको जो है उसका फ़ायदा मिलने बैठ जाएगा। और कहीं ना कहीं वर्तमान में थोड़ा सा शुक्र और थोड़ा सा आपका चंद्रमा को भी ठीक करने की आवश्यकता है, जिससे निरंतरता बनी रहे। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।